तो क्या ये देश एक गैर पढ़े लिखे अंपढ प्रधान बंत्री के होने का खाम्याजा भुगत्ता रहेगा कभी आप GST जैसा पहसला लेते हैं व्यापारीयों को बरबात करते हैं कभी तीन काले कानून का फैसला लेते हैं किसानों को बरबात करते हैं कभी नोडवन्धी को आफ हैसला लेकर देश की अर्थव्यवस्था को चौपट करते हैं अब डिग्री पर जुर्माना हो जा रहा है डिग्री पूछ लो तो मतलब भारत के प्रधानमंत्री के डिग्री के बारे में देश के 140 करोन लोगों को क्यों नहीं पता होना चाहिए तो ये मतलब जिस मुकदमे में केजरिवाल जी पार्टी भी नहीं है उसमें जुर्माना हो रहा है कि आदेश किया विश्विद्याले को मोधी जी ने का भाई तुम जाओ हई कोट हमारी डिग्री नहीं बताना है तुम्हें वो चले गए हई कोट कि अब हाई कोट का इप हैसला आ गया इसमें जुर्माने का सवाल क्या आ गया आप से कोई पूचले भ tecnología आपकी डिगरी क्या है तो आपको जुर्माना तुम्हारे उपद आप बताईए कोई एक क्लर्क की नौरी करने जाता है उसकी भी डिगरी मांगी जाती है देश के प्रधान मंत्री बन गए अब तो कोई चीज छिपी नहीं रहती सब कुछ आपको आउनलाइन देना होता है तो अपनी डिगरी दिखा दो ना ओरिजनल वाली कि यही है इंटार पॉलिटिकल साइंस की डिगरी दिखा यह इंटार पॉलिटिकल साइंस की डिगरी तो ये सबसे बड़ा सवाल है गैर पढ़े लिखे अनपढ़ प्रधान मंत्री का खाम्याजा देश को भुगतना पढ़ रहा है कल हमारे भाईयों ने आप पोस्टर लगा दिया कि क्या देश का पीम पढ़ा लिखा होना चाहिए दरोगा भेद दिया पोस्टर फाड़ने के लिए बताइए मोदी जी ने दरोगा भेद दिया पोस्टर फाड़ो जाके कहरे नहीं नहीं अनपढ़ ही होना चाहिए पहा लिखा नहीं होना चाहिए पोस्टर फाड रहे हैं दरोगा अपराज नहीं रोख सकता दिल्ली में लेकिन पोस्टर फाड रहा कहरा नहीं नहीं देश का प्रधान मंत्री तो अनपढ ही होना चाहिए क्या गुना कर दिया कुछ भाईयों ने पोस्टर लगा के पूच दिया क्या देश का प्यम पढ़ा लिखा होना चाहिए मोदी जी ने दरोगा से का जा के पोस्टर फाड़ो देश का प्रधान अनपढ ही होना चाहिए यह हो रहा